Hello guys, welcome back to my channel. So today we are going to learn how to use deburring tool. So let's get started. तो आज हम सीखते हैं deburring tool कैसे यूज़ करते हैं। सो, ये है हमारा deburring tool. मैं आपको इसके फीचर्स के बारे में बता देती हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको 360 डिग्री रोटेटिंग ब्लेड मिल रहा है जो इजीली रोटेट हो रहा है, तो आपको कोई भी कर्व एजेस करनी हो ट्रिम तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। इसी के साथ आपको यहाँ पे ये एक बटन मिल रहा है जो आप प्रेस करके इसका हेड है वो आप चेंज कर सकते हैं जब भी, भी चाहे तब। अब यहाँ पे आपको आप ये ब्लैक कलर का देख रहे होंगे, ये एक स्टोरेज कंटेनर है जो इसके साथ ही आपको मिलेगा। तो आप अपने मल्टीपल हेड्स इसके अंदर स्टोर करके इजीली रख सकते हैं। आप deburring tool को ऐसे भी स्टोर करके रख सकते हैं तो किसी को हार्म नहीं हो। तो अब हम स्टार्ट करते हैं कि deburring tool कैसे यूज़ करते हैं। आप इजीली प्रेस कीजिए बटन और ये हेड को लगा दीजिए। अब लगाने के बाद आप मेक श्योर कीजिए कि एकदम अच्छे से टाइट हो गया है और ये अच्छे से घूम रहा है। अब हम स्टार्ट करते हैं। सो, मेरे पास यहाँ पे एक थाली है जो मैंने बनाई है रेज़िन की। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बहुत एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा रेज़िन जो है वो बाहर निकला हुआ है, यहाँ पर से भी निकला हुआ है। सो, ये deburring tool की मदद से हम ये एक्स्ट्रा रेज़िन को क्लियर करेंगे। मैं ये उल्टा बैक साइड कर रही हूँ और आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ से हल्का हल्का सा ट्रिम करना है क्योंकि इसका 360 डिग्री रोटेशन है तो ये कर्व एजेस पे भी अच्छे से ट्रिम हो जाएगा। अपने एजेस को स्मूथ बनाने के लिए। और जो आपका एक्स्ट्रा रेजिन है जो मोल्ड के बाहर आया हुआ है उसे भी बहुत आसानी से आप इससे ट्रिम कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही स्मूथ एजेस मिलेंगी। सो, आप इधर देख सकते हो कि जो एक्स्ट्रा पीस था, जो एक्स्ट्रा रेजिन था हमारा, वो बिल्कुल ही चला गया है और एकदम जो उसके एजेस हैं वो एकदम ही स्मूथ हो गए हैं। सो, आप ये deburring tool यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी इंक्रीज़ करने के लिए और फिनिशिंग इंक्रीज़ करने के लिए आप अपने प्रोडक्ट की। Thank you guys for watching. I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल रही हो। ऐसे और वीडियोस के लिए, प्रोडक्ट्स के लिए प्लीज़ हमें फॉलो कीजिए and subscribe to my channel. Thank you, bye bye.